गुड मॉर्निंग सभी को। एक और शानदार वैकेंसी यहाँ पे निकल चुकी है। नर्सिंग ऑफिसर की जितने भी कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं उन सभी कैंडिडेट के लिए शानदार वैकेंसी है। परमानेंट यहाँ पे वैकेंसी रहने वाली है, बहुत बड़ी सैलरी है। तो सभी कैंडिडेट चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लें ताकि सारी जानकारी आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहें। जी हाँ दोस्तों, अब वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। कहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है, तो अगर वैकेंसी की हम बात करें तो jipmer की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। ग्रुप ए, बी और सी पोस्ट यहाँ पे रखी गई है पांडुचेरी की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ी वैकेंसी है, एक बार फिर से आ, निकाल दिया है रिक्रूटमेंट। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं email ID, web URL, portal address दिया हुआ है। और नीचे अगर हम यहाँ पे बात करें इंपॉर्टेंट डेट के बारे में तो 19/10/2023 से जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो रहा है इस एप्लीकेशन फॉर्मेट के लिए, और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो क्लोजिंग डेट है 16/11/2023 साढ़े चार बजे तक, शाम को 12 बजे तक नहीं है, इसको ध्यान रखें जितने भी कैंडिडेट हैं। डाउनलोड हॉल टिकट है वो आप लोग 24/11/2023 को कर सकते हैं। और जो एग्ज़ाम्स का यहाँ पे टाइम दिया गया है वो 2/12/2023 है। और उसके बाद है सबसे इम्पोर्टेंट बात ये रहने वाली है कि जो सिलेबस है वो क्या रहने वाला है, तो यहाँ पे आप लोगों को दिखा देता हूँ। फॉर जो फॉर्म फीस है वो क्या रहने वाली है। तो नेम ऑफ द पोस्ट है, assessment qualification as number of vacancy यहाँ पे आ, सब मेंशन किया गया है। तो जो नर्सिंग ऑफिसर की है ग्रुप बी में है, आप लोग देख पा रहे हैं 25 पोस्ट है यहाँ पे, 11 पोस्ट है जनरल के लिए, 2 पोस्ट है ईडब्ल्यूएस के लिए, 6 पोस्ट है ओबीसी के लिए, 4 पोस्ट है एससी के लिए और एसटी के लिए 2 पोस्ट है। तो टोटल 25 पोस्ट है ग्रुप बी में रखा गया है। नर्सिंग ऑफिसर, एक्सरे टेक्नीशियन के भी है, बाकी अदर डिपार्टमेंट में फार्मासिस्ट की भी यहाँ पे है। टोटल 97 पोस्ट है। और as per decision of the JIPMER government body at least 80% post of nursing officer are reserve for female candidate के लिए। ये सबसे बड़ा यहाँ पे इम्पोर्टेंट इस वैकेंसी के लिए है कि 80% है वो फीमेल कैंडिडेट कैंडिडेट के लिए पोस्ट है वो रखी गई है। हॉरिजॉन्टल में आप लोग देख सकते हैं ग्रुप ए के लिए है और ग्रुप बी में है जो क्वालिफिकेशन यहाँ पे नर्सिंग ऑफिसर के लिए क्या रखा गया है वो आप लोगों को थोड़ा सा दिखा देता हूँ। उसके बाद में जो फॉर्म फीस रहने वाली है वो आ, क्या रहने वाली है वो दिखा देता हूँ। बाकी आ, इस वैकेंसी के रिगार्डिंग है सारी जानकारी हम लोगों ने आ, कवर कर ली है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं nursing officer group B post के लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, बीएससी नर्सिंग है, पोस्ट बीएससी नर्सिंग है और उसके बाद है diploma in general nursing GNM वाले कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। रजिस्टर्ड नर्स मिडवाइफ स्टेट या फिर इंडियन नर्सिंग काउंसिल। उसके बाद है 2 ईयर एक्सपीरियंस मांगा गया है 50 बेडेड हॉस्पिटल का, education qualification mention above. Pay scale है चौवालीस हज़ार नौ सौ से यहाँ पे स्टार्ट है, लेवल सेवन्थ के अनुसार सीपीसी है वो सेवन्थ है pay matrix. Up to thirty five year तक कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। तो आई थिंक इस वैकेंसी के रिगार्डिंग जितनी जानकारी थी वो हम लोगों ने कवर कर ली है।
और जो सीबीटी है वो किस प्रकार से रहने वाला है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। मिनिमम एलिजिबिलिटी जो परसेंटेज है स्किल टेस्ट के लिए वो 50 और सीबीटी के लिए 50 सेम यहाँ पे क्राइटेरिया रखा गया है। एज रिलैक्सेशन है, आप लोग देख सकते हैं, ये कोई बड़ा ज़्यादा इश्यू नहीं है। और कैटेगरी वाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, सीबीसी सॉरी ओबीसी सर्टिफिकेट अगर है तो आप लोग लगा सकते हैं। <clears throat> ईडब्ल्यूएस वालों के लिए यहाँ पे आठ लाख रुपए का जो इनकम है उसके बारे में आप लोगों को जो सर्टिफिकेट बनवाना होता है वो आप लोग बनवा सकते हैं। किस प्रकार से बनाना है मैंने वीडियो में अलग से बनाया हुआ है, वो आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वैकेंसी के रिगार्डिंग सारी जानकारी हमने कवर कर ली है। जैसे ही आप लोगों के कुछ कन्फ्यूजन हो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, आपको रिप्लाई दे दिया जाएगा। यहाँ पे how to apply है वो ऑनलाइन आप लोगों को पहले ही मैंने बता दिया है, लास्ट डेट है वो बता दी है। अप्लीकेशन फ़ीस है दोस्तों वो यहाँ पे रह गई थी, तो पंद्रह सौ रुपये यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस है वो इस फॉर्म के लिए, जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए और ओबीसी के लिए रखी गई है, बाकी एस सी एस टी के लिए बारह सौ रुपये है। तो धन्यवाद दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। बाकी एक और शानदार वीडियो लेकर आते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।